यूपी और उत्राखंट की खबरों के लिए एबीपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दमाएं और अब एक बड़ी खबर मेरट पुलिस ने कैदियों की खातरदारी की कोट से जिल ले जाते वक रास्ते में समोसा पाटी हुई कैदियों को पुलिस वालों ने चाह आए समोसा खिल आया कैदियों की खातरदारी की करते हुए ये विडियो वारल हो रहा है पहले भी मेरट में खातरदारी के चलते एक माफिया भाग गया था लेकिन उस घटना से भी सबक नहीं लिया और इस बार पोलिस वाले चाय समोसा खिलाते नजर आए कैदियों को कोट में पेशी हुई और पेशी के बाद जब वापस ले जा रहे थे तो बीच रास्ते में रोप कर इन दोनों कैदियों को आपके पक्षियों में समोसे खिलाए जा रहे हैं क्यादियों को बीच रास्ते में रोक कर चाय पकोड़े समोसे खिलाए जा रहे हैं जबकि एक बार पूर्व में घटना हो चुकी है जिसका फायदा उठाकर एक कैदी भाग निकला था समवद अता बलराम से इस पर अब बेट लेते हैं बलराम क्या यह सजायाफ्ता कैदी है या पर ट्राइल चल रहा है मतलब यह कैसे हो रही है समोसे पकोड़ा पार्टी यहां पर कैमरे भी ओन है इधर सब्सक्राइल चल रहा है इनको पेस्ट के लिए कोड़ लेकर के जा रहा है थे जो प्रिट कर भी है आटो कर उसी दवरान इन्हों ने एक चाय की दुकान पर रोका और रोकने के बाद उन्हें दो समोसे और चाय दिलाई है और यह खासे हुए वहां पर जो लोग से उन्होंने यो बनाया और वीडियो बना करके सोसल मीडिया पे वाइरल लिया और यही कुछ हिस्टी जो हजार उनीस में तज़्वीर देखने को मिली थी जब बदंसिन बद्दो जो पच्श्वी उपी का टौन था वो यहां पर आया था मुपुत मैं होटल में फेज़ी पुलिस के आला विकारियों से हमारी बात कुई है तो उनका यह कहना था कि इसको साम को दोनों यूकों को गिरफ़तार किया था उसके बाद इन्हें जब पीपी के दवरान ले जा रहे थे यह काफी पूंके थे इनको समोसा और चाय खिलाने की बात कही गई थी वही बिलकुल अर्पूर में जब इतना बड़ा माफिया डॉन इसी चन का ऐसे ही एक मुव्मेंट का फाइदा उठाकर फरार हो चुका है तो ऐसे में इतना बड़ा रिस्क कैसे ले सकती है पुलिस बीट सड़क पर और्टो में आप बैटे हैं और्टो में दोनों साइड खुली होती है यहीं पर चाय समोसा बैट करके खाये जा रहा है और किसी भी वक्त कोई भी इस मौके का फाइदा उठाकर भाग सकता है शुक्रिया बल्राम एहम जानकारी के लिए